हेलो दोस्तों, आज मैं RD SHARMA के चैप्टर नंबर 37 जिसका नाम है tangents and normals, उसकी एक्सरसाइज का लेक्चर नंबर 3 लेके आया हूँ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 11 से स्टार्ट होगा। तो क्वेश्चन नंबर 11 क्या कहता है कि the angle between the curve y is equals to sine x and y is equals to cos x, जहाँ पे x की हमारी रेंज क्या है, 0 से पाई बाई टू में, ठीक है। तो यानी साइन की भी डोमेन हमारी 0 और पाई बाई टू के बीच में होगी और कॉस की भी। अब यहाँ पे कह रहा है कि एंगल निकालना है हमें इन दोनों कर्व के बीच का। एंगल दोनों कर्व के बीच का मतलब ये होता है कि उस पॉइंट पे जो इंटरसेक्ट कर रहे हो, जिस पॉइंट पे एक दूसरे को, उन दोनों, उन, उस पॉइंट पे हम दोनों कर्व पे एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे और उस टेंजेंट के बीच में जो एंगल बनता है उसी को हम बोलते हैं कि वो कर्व का एंगल है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन को लिख लेते हैं। तो हमने दोनों कर्वों को लिख लिया है। अब हम पहले क्या करते हैं, इसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये भी वाई है, ये भी वाई है, तो दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो ये क्या इंप्लाई करेगा, sine x is equals to cos x. यहाँ से अगर हम देखेंगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, sine x upon cos x is equals to one. ये क्या इंप्लाई करेगा हमारा, tan x is equals to one. और टेन पाई बाई फोर की वैल्यू हमारी वन होती है, तो एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, पाई बाई फोर आ जाएगी, ठीक है। तो यानी ये x is equals to pi by four पे जो है इंटरसेक्ट करेंगे। जैसे अगर हम इसका ग्राफ ड्रॉ करें तो ये हमारा जीरो है और हम यहाँ पे मान लेते हैं ये हमारा पाई बाई टू है, ठीक है। चूँकि हमें इसके जो है रेंज क्या दे रखी है, जीरो और पाई बाई टू के बीच में दे रखी है। तो अगर हम साइन एक्स का फंक्शन ड्रॉ करें तो साइन एक्स इस तरह से जाएगा, पाई बाई टू पे हमारा क्या होगी, वन हो जाएगी, मैक्सिमम वैल्यू होती है। और कॉस की अगर हम ड्रॉ करें तो कॉस हमारी जीरो पाई बाई टू होती है, सॉरी जीरो हमारी जो है कॉस जीरो वन होती है और कॉस पाई बाई टू क्या होती है, जीरो होती है। तो ये हमारी इस तरह से होगी। ये हमारा कॉस का फंक्शन है, y is equals to cos x, ये हमारा क्या है, y is equals to sine x. अब ये दोनों कर्व एक दूसरे को किस पॉइंट पे काट रहे हैं, इस पॉइंट पे, ठीक है। तो ये हमारा पॉइंट क्या है, ये है x is equals to pi by four. अब हमें क्या करना है, इस पॉइंट पे साइन एक्स के लिए एक टेंजेंट ड्रॉ करना है। टेंजेंट हमारा क्या होगा, इस तरह से होगा ये, और कॉस एक्स के लिए, कॉस एक्स के लिए टेंजेंट हमारा ये हो जाएगा। इन tangents के बीच का जो एंगल है, यानी कि ये जो एंगल है, हमें इसको बताना है, ठीक है। इसको हम थीटा मान लेते हैं। अब हम क्या करते हैं कि इसका टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो इसका क्या करेंगे, differential करेंगे, स्लोप निकाल लेंगे। D y over d x is equals to क्या हो जाएगा, कॉस एक्स, और किस पॉइंट पे हमें निकालना है, x is equals to pi by four पे, तो यानी कि d y over d x किस पे, y is equals to, sorry x is equals to pi by four, तो ये हो जाएगा कॉस पाई बाई फोर, ठीक है। और कॉस पाई बाई फोर हमारा क्या होता है, वन बाई रूट टू।
अब यहाँ पे देखिए इसका इसका जो है स्लोप निकाल लेते हैं, तो ये क्या होगा हमारा d y over d x minus का साइन एक्स, और ये क्या इंप्लाई करेगा d y over d x किस पॉइंट पे, x is equals to pi by four पे, तो ये हो जाएगा माइनस का साइन पाई बाई फोर, जो कि हमारा आ जाएगा minus one by root two, ठीक है। अब ये हमारे दोनों स्लोप आ गए, तो इसको हम अगर एम वन मान लेते हैं इस स्लोप को, और इसको हम एम टू मान लेते हैं, तो दो स्लोप जो हैं, अगर दो टेन, दो टेंजेंट के स्लोप्स हमें मालूम है तो उनके बीच का एंगल का हमारा फार्मूला क्या होता है, tan theta is equals to M one minus M two upon one plus M one M two, ये होता है हमारा, ठीक है। अब हमें दोनों स्लोप मालूम है, यानी एम वन भी मालूम है एम टू भी मालूम है, तो हम इनको वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एम वन हमारा क्या दे रखा है, वन बाई रूट टू दे रखा है, एम टू हमारा क्या दे रखा है, माइनस का वन बाई रूट टू, माइनस यहाँ पहले से, तो हमारा ये क्या हो जाएगा प्लस का one by root two divided by one plus M one हमारा क्या दे रखा है one by root two, M two क्या दे रखा है माइनस का वन बाई रूट टू, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, ऊपर तो हमारा ये वन प्लस वन ऐड हो जाएगा यानी टू बाई रूट टू हो जाएगा, नीचे हमारा क्या हो जाएगा वन माइनस, चूंकि यहाँ पे माइनस है, one by root two under root two कितना हो जाता है हमारा टू हो जाएगा। इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं टू को under root two into under root two divided by under root two, और नीचे यहाँ पे ये हमारा क्या होगा, इसको इससे गुणा करके ये माइनस कर देंगे तो ये हमारा फिर हाफ आ जाएगा। ये क्या इंप्लाई करेगा हमारा, अंडर रूट टू से under root two cancel out हो जाएगा, ये वन बाई टू है ना, ये टू ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा two root two, tan theta हमारा आ जाएगा ये। तो यहाँ से अगर हम एंगल निकालें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, theta is equals to tan inverse two under root two, ठीक है। तो हमसे दोनों के जो है कर्व के बीच का एंगल पूछा गया था, तो हमारा एंगल इस तरह से आ जाएगा। अब हम ऑप्शन देख लेते हैं, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का हमारा ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, tan inverse two under root two. अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है कि the line which is parallel to x axis and cross the curve y is equals to under root x at angle of forty five degree, ठीक है, इज। तो हमारा वो लाइन हमें निकालनी है, पहले इस क्वेश्चन को लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन में हमारे क्या दे रखा है कि हमें वो लाइन फाइंड आउट करनी है जो एक्स एक्सिस के पैरेलल हो और इस कर्व को एंगल 45 डिग्री पे क्रॉस करता हो। जैसे हम अगर इसका ग्राफ ड्रॉ करें, ठीक है, तो ये हमारा जो है आधा पैराबोला है, इसको हम इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है।
अब देखो ये एंगल हमारा कौन सा है, एक लाइन हमें बताई गई है कि जो कि पैरेलल है एक्स एक्सिस के और इस पे जो है 45 डिग्री बनाता है कर्व पे। इसका मतलब क्या हुआ कि इस पॉइंट पे हमें एक टेंजेंट मिल रहा है और ये टेंजेंट और इस लाइन के बीच का एंगल है जिसको हम कहते हैं 45 डिग्री। तो ये एंगल हमें दे रखा है। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, इस लाइन की इक्वेशन फाइंड आउट करनी है। अब देखो चूंकि हम जानते हैं कि कोई लाइन की इक्वेशन हमारी किस तरह से फाइंड लिखते हैं, general equation y minus y one और is equals to m, m हमारा स्लोप होता है, x माइनस एक्स वन। अब देखो एक्स एक्सिस के अगर पैरेलल है ये वाली लाइन तो इसका मतलब क्या हुआ कि स्लोप क्या हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे y minus y one is equals to क्या होगा, जीरो। ये क्या इंप्लाई करेगा, y is equals to y one. तो इसका मतलब हमें क्या करना है, वाई वन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब हमारा y is equals to y one आ गया। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो इंटरसेक्शन है ना, जो इस लाइन और इस कर्व को इंटरसेक्शन पॉइंट है वो हम पहले देख लेते हैं। तो y is equals to y one आ जाएगा, y की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, y one is equals to under root x. ये क्या इंप्लाई करेगा, x is equals to y one square, ठीक है। तो x भी आ गया y भी आ गया, तो ये हमारा इंटरसेक्शन पॉइंट इसका क्या हो जाएगा, इसको हम p मान लेते हैं, ये हमारा हो जाएगा y one square comma y one, ठीक है। ये हमारा ये पॉइंट आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इस पॉइंट पे ये टेंजेंट का स्लोप निकाल लेते हैं। तो टेंजेंट का स्लोप हमारा क्या हो जाएगा, d y over d x. इसका differential करेंगे, इसका differential हमारा क्या होता है, one by two root x ये होता है। और इस पॉइंट पे अगर हम देखेंगे तो ये क्या इंप्लाई करेगा, d y over d x at point P y one comma y y one square comma y one. इस पे क्या हो जाएगा हमारा one upon two y one, ठीक है। चूँकि यहाँ पे एक्स यहाँ पर हम वाई वन स्क्वायर रखेंगे, अंडर रूट लेंगे तो वाई वन आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे ये हमें स्लोप मिल गया one upon two by one, ये इस लाइन का स्लोप है। इस लाइन का स्लोप हमें मालूम है कि वो क्या है, ज़ीरो है। तो अब हम दोनों tangents के बीच का जो है स्लोप वाला फार्मूला हम जानते हैं क्या होता है हमारा, तो उसको हम लिख लेते हैं। वो होता है हमारा tan theta is equals to m one minus m two upon one plus m one m two, ठीक है। ये होता है हमारा। अब यहाँ पे हम अगर इसको एम वन मान लेते हैं, ये जो है हमारा फाइंड आउट होके आया, इसको अगर हम एम वन मान लेते हैं और एम टू हमारा क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, और थीटा हमारा क्या दे रखा है, फोर्टी फाइव डिग्री। तो हम सारी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, tan forty five is equals to M one हमारा दे रखा है one upon two y one minus M two दे रखा है zero, one plus one upon two y one, M two है हमारा ज़ीरो। तो ये हमारा किसके बराबर हो जाएगा, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो है तो ये one upon two y one आ जाएगा। और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू हमारी क्या होती है, वन होती है, तो one is equals to two y one. तो यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें, y one is equals to one by two, ठीक है। तो वाई वन की वैल्यू हमें फाइंड आउट होकर आ गई। हमसे क्या पूछा है, लाइन की इक्वेशन पूछी है, और हमारी लाइन किस तरह की है, y is equals to y one के हिसाब से, और वाई वन की वैल्यू हमारी क्या आ गई, हाफ आ गई, वन बाई टू। तो वाई बराबर हमारा क्या हो जाएगा, वन बाई टू। तो ये हमारी एक लाइन होगी जो कि ये लाइन है, इस लाइन की इक्वेशन क्या होगी, y is equals to one by two. अब हम ऑप्शन देख लेते हैं। तो question number twelve, question number twelve का हमारा ऑप्शन बी जो है वो y is equals to y one correct हो, y is equals to one by two correct हो जाएगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है कि the normal to the parabola at a t one square comma two a two t one meets it again at a two square comma two a two, ठीक है। एक हमने नॉर्मल अगर इस पैराबोला पर एक खींचते हैं तो वो हमें पैराबोला के पहले इस पॉइंट से मिलता है और फिर वही नॉर्मल हमारा पैराबोला के इस पॉइंट से भी मिलता है, ठीक है। तो उस नॉर्मल की हमें इक्वेशन फाइंड आउट करनी है। इक्वेशन नहीं फाइंड आउट करनी, हमें टी वन और टी टू के बीच में रिलेशन दिखाना है, ठीक है। तो क्वेश्चन को लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हमारा पैराबोला दे रखा है इस तरह से। अगर देखें हम तो क्वेश्चन में हमें क्या कहता है कि एक पैराबोला है, ये मान लेते हैं कि ये एक हमारा पैराबोला है, ठीक है, जो कि हमारा क्या है, y square is equals to four a x. अब क्या कहता है कि इस पे एक नॉर्मल जो है खींचते हैं जो कि हमारा किस पॉइंट से मिलता है, पहले कोई पॉइंट हमारा क्या है, ये point a t one square comma two a t one, ठीक है, और फिर यही वाला नॉर्मल जो है वो हमें कहीं इस पॉइंट पे भी काटता है, ठीक है। इसको मान लेते हैं a t two square comma a two a t two. Normal क्या होता है कि अगर हम इस पॉइंट पे कोई टेंजेंट ड्रॉ करें तो ये हमारा एक टेंजेंट हो जाएगा, मान लेते हैं इसको, ये इस टेंजेंट को ड्रॉ करते हैं तो नॉर्मल का क्या मतलब हुआ कि इस टेंजेंट पे जो नॉर्मल हो, यानी इस तरह से अगर हम देखें तो ये हमारा जो है, ये जो लाइन होगी ये नॉर्मल होगी पैराबोला पे। और फिर हमें क्या करना है, सॉल्व करके टी वन और टी टू के बीच में रिलेशन फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इस टेंजेंट का स्लोप फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इस टेंजेंट का स्लोप फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, इसका हम differential कर देंगे। तो ये differential करेंगे तो क्या हो जाएगा, two y d y over d x is equals to four a. तो ये d y over d x is equals to क्या आ जाएगा, four a by two y. अब हमें जो है टेंजेंट किस पॉइंट पे ड्रॉ करना है, इस पॉइंट पे निकालना है। तो देखते हैं क्या आ जाएगा ये हमारा d y over d x at point A T one square comma two A T one is equals to four A upon ये हो जाएगा हमारा टू तो है, और वाई की जगह पर क्या रखेंगे टू ए टी वन। अब ये हमारा क्या हो जाएगा फोर ए, तो फोर ए से फोर ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा वन बाई टी वन, ठीक है। तो ये स्लोप हमारा इस टेंजेंट का आ गया है, ठीक है। तो अगर इस टेंजेंट का स्लोप हम निकाल लेते हैं तो इसके नॉर्मल का स्लोप हमारा क्या होगा, अगर हम इसको एम वन मान लेते हैं तो ये हो जाएगा M one M two is equals to minus one, जहाँ पर एम टू क्या होगा, इस टेंजेंट के नॉर्मल का स्लोप होगा, यानी कि M two is equals to क्या आ जाएगा minus one upon T one, sorry one upon M one, और एम वन की वैल्यू अगर हम रखेंगे तो क्या है वन बाई टी वन, ये हो जाएगा माइनस का टी वन। तो ये हमारे इस नॉर्मल का जो है स्लोप आ जाएगा M two is equals to minus T one, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि इस नॉर्मल की इक्वेशन लिख लेते हैं, चूँकि हमें स्लोप तो मिल गया, तो इक्वेशन क्या होगी हमारी वाई माइनस, यहाँ पे इस पॉइंट से जा रहा है तो हम इसको लिखेंगे वाई वन क्या हो जाएगा two A T one is equals to slope हमारा क्या है माइनस का टी वन एक्स माइनस, और ये क्या हो जाएगा हमारा ए टी वन स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ये हमारा क्या है एक्स और वाई वेरिएबल है, तो इस कर्व पे हमारे चल रहे हैं, ठीक है। तो हमें टी वन और टी टू के बीच में रिलेशन निकालना है, तो हम एक्स और वाई की वैल्यू क्या पुट कर देंगे ये, चूँकि एक्स और एक्स कॉमा वाई जो है वो हमारे ये भी हो सकते हैं, यहाँ पर होगा तो यहाँ पर भी ले लेंगे, कहीं पे भी हो, चूँकि ये वेरिएबल हैं, ये वेरी कर रहे हैं इस कर्व पे, तो हम इस पॉइंट को यहाँ पे पुट कर सकते हैं। तो ये पुट कर देते हैं, y is equals to क्या पुट कर देते हैं two A T two minus two A T one is equals to minus का टी वन, एक्स की जगह पर हम क्या पुट कर देते हैं A T two square minus A T one square. ये हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से हम टू ए कॉमन ले लेंगे, यहाँ से हम ए कॉमन ले लेंगे, तो ये हो जाएगा two A T two minus T one, और यहाँ से हमारा क्या होगा माइनस का टी वन, ए कॉमन ले लेंगे तो ए टी वन हो जाएगा, ये T two square minus T one square हो जाएगा, और T two square minus T one square को हम क्या लिख सकते हैं A T one T two minus T one T two plus T one, और इधर हमारा क्या रहेगा two A T two minus T one, T two minus T one से T two minus T one cancel out हो जाएगा, तो ये हमारा क्या बचेगा, यहाँ से ए से ए भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बचेगा two is equals to minus T one T two plus T one. तो यहाँ से अगर हम टी टू की वैल्यू निकालें तो ये क्या आ जाएगी हमारी T two is equals to, यहाँ पे ये, ये हो जाएगा हमारा पहले इसको लिख लेते हैं, माइनस का ये हो जाएगा टू बाई टी वन, इसको डिवाइड करेंगे इससे, और फिर टी टू भी, सॉरी टी वन भी अगर इधर लाएंगे तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा माइनस का, तो T two is equals to क्या आ जाएगा हमारा minus T one minus two by T one. तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हम ऑप्शंस देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारा ऑप्शन जो है बी वाला करेक्ट हो जाएगा, T two is equals to minus T one minus two upon T one. अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारा क्या कहता है कि इफ द लाइन, ये हमारी लाइन दे रखी है, is normal to X Y is equals to one, then हमारे ये ए और बी के बीच में रिलेशन दे रखा है कि क्या आएगा। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन को लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है कि ये जो लाइन है ये इस पर नॉर्मल होगी, तो ए और बी के बीच में क्या रिलेशन आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसका स्लोप निकाल लेते हैं। देखिए अगर हम कोई ये ग्राफ को अगर रफली ड्रॉ करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, X Y is equals to one, और सिमिलरली ये इधर भी इस तरह से आ जाएगा। अब अगर इस कर्व पे नॉर्मल की हम बात करें तो इसका मतलब ये लाइन हमारी किस तरह से होके जाएगी, यानी कि जो है अगर इस पर कोई टेंजेंट हम ड्रॉ करें इस तरह से तो ये टेंजेंट पे नॉर्मल होनी चाहिए। ठीक है, और इस तरह से ये यहाँ पर भी टेंजेंट पे नॉर्मल होनी चाहिए। हालांकि ये नॉर्मल दिख नहीं रहा है लेकिन जो है ये नॉर्मल होगा। तो इस इक्वेशन को जो है हमें फाइंड आउट करना है। इस इक्वेशन की जो है स्लोप को हम पहले फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इसका स्लोप हमारा क्या आएगा इस नॉर्मल का, तो पहले हम इस टेंजेंट का स्लोप ड्रॉ कर लेते हैं। ये टेंजेंट का स्लोप ड्रॉ करने के लिए हम क्या करेंगे, इस कर्व का जो है differential करेंगे, यानी इस कर्व का differential करेंगे। तो यहाँ पे इसका differential करेंगे तो फर्स्ट और सेकंड लग जाएगा, फर्स्ट इंटू सेकंड का differential d y over d x plus second into first का differential is equals to zero, d y over d x is equals to minus one by x. इस टेंजेंट का हमारा ये स्लोप आ गया। ठीक है, अब अगर मैं इसका स्लोप निकालूं इससे, चूंकि नॉर्मल है ना, इसको अगर हम एम वन मान लेते हैं तो एम टू हमारा क्या आ जाएगा, माइनस का वन बाई एम वन। ये लाइन हमारी इस कर्व पे नॉर्मल है तो नॉर्मल का स्लोप क्या होता है, M two is is equals to minus का one upon M one. M one हमारा क्या है, minus y upon x one, ये हमारा क्या आ जाएगा एक्स अपॉन वाई। ठीक है, अब अगर इस पॉइंट को हम मान लेते हैं एच कॉमा के, तो एम टू हमारा क्या आ जाएगा एच अपॉन के। ठीक है, अब चूंकि इस लाइन की इक्वेशन हमें दे रखी है, क्या दे रखी है, a x is equals to b y, तो इसका स्लोप क्या होगा हमारा, ए एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो a plus b d y over d x plus c हो जाएगा जीरो हमारा, which is equals to zero. ये क्या इंप्लाई करेगा, d y over d x is equals to minus a upon b. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए d y over d x क्या हो गया हमारा, माइनस ए बाई टू, और यहाँ पे ये किसका स्लोप है, ये जो स्लोप है वो भी इस लाइन का है, और यहाँ पे हमने जो एम टू फाइंड आउट करा है वो भी स्लोप किसका है, इस लाइन का है। इसका मतलब ये भी हमारा क्या हो जाएगा एम टू के इक्वल। तो ये और स्लोप, ये स्लोप दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, यानी एच अपॉन के हमारा क्या हो जाएगा, माइनस का ए बाई बी। अब देखो चूंकि हमें एक कर्व दे रखा है, क्या दे रखा है, x y is equals to one, और वन हमारा, हमारा वन हमेशा क्या होता है, हमारा ग्रेटर देन जीरो होता है, तो यानी x y is equals to one क्या है, ये हमारा स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन क्या होगा, जीरो। इसका मतलब क्या हुआ, x is equals to one by y strictly greater than zero होगा। और अगर हम इसको इस पॉइंट पे निकालें यानी एच कॉमा के पे, तो ये हो जाएगा h is equals to one by k strictly greater than zero. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि एच भी ग्रेटर देन ज़ीरो हो, यानी कि एच ग्रेटर देन ज़ीरो होगा और वन बाई के भी हमारा स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। अब अगर दोनों नंबर ग्रेटर देन ज़ीरो हैं तो उनका प्रोडक्ट भी क्या होगा, यानी कि एच अपॉन के ये भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। तो एच अपॉन के हमारा क्या दे रखा है, माइनस वन बाई ए, तो इसका क्या इंप्लाई करेगा, minus one by sorry one by sorry A by B जो है वो हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। ये क्या इंप्लाई करेगा, हम माइनस से अगर गुणा करें, माइनस से मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा a by b strictly less than zero. Minus से अगर इनइक्वालिटी में हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं ना तो वो हमारा क्या होगा, साइन चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे ए अपॉन बी जो है वो स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन ज़ीरो आया है। अब इसका मतलब क्या हो सकता है, देखो ये हमारा स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन ज़ीरो का मतलब निगेटिव होना चाहिए, यानी या तो ए निगेटिव होना चाहिए या तो बी निगेटिव होना चाहिए। अब अगर ए हमारा पॉजिटिव हो जाए, ठीक है, ए अगर हमारा पॉजिटिव हो जाए तो बी अगर पॉजिटिव हुआ तो ये हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब बी क्या होगा, निगेटिव होगा। अगर ए पॉजिटिव है तो बी हमारा क्या होगा, निगेटिव। और अगर बी पॉजिटिव है, बी अगर हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हमारा ए को क्या होना पड़ेगा, निगेटिव होना पड़ेगा। ये कंडीशन है ना, अगर ए ग्रेटर देन ज़ीरो है तो बी को निगेटिव होना पड़ेगा, अगर बी ग्रेटर देन ज़ीरो है तो ए को हमारा निगेटिव होना पड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हम ऑप्शन देख लेते हैं, a greater than zero b less than zero वाला। तो ऑप्शन नंबर जो है B, a greater than zero होगा तो बी लेस देन ज़ीरो हो जाएगा, और a greater than a less than zero हुआ तो बी ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कहता है कि the line x upon a plus y upon b is equals to one touches the curve, इस कर्व को टच कर रही है एट द पॉइंट, पॉइंट निकालना है, यानी इस ये लाइन हमारी इस कर्व को कि-, किस पॉइंट पे टच कर रही है वो पॉइंट हमें फाइंड आउट करना है। तो क्वेश्चन लिख लेते हैं पहले।
तो क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि ये लाइन इस कर्व को किस पॉइंट पे टच कर रही है, ठीक है। अब अगर हम जाने कि कोई कर्व है और अगर उसका कोई पॉइंट है तो इस पे अगर इसको कोई टच करने वाली लाइन होगी तो वो क्या होगी, इसकी टेंजेंट होगी और वो यूनिक होगी, यानी इस पॉइंट पर इसके अलावा और कोई लाइन इसको टच नहीं करेगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस लाइन का जो स्लोप होगा और इस कर्व के जो है टेंजेंट का स्लोप होगा वो क्या होगा, सेम होगा, चूंकि एक ही लाइन है, लाइन तो सेम ही रहेगी, है ना, इस पॉइंट पे। इसका मतलब क्या हुआ कि ये लाइन जो है इस कर्व को किस पॉइंट पे टच कर रही है, तो हम क्या करते हैं उस पॉइंट पे इसका स्लोप निकाल लेते हैं और इस कर्व का स्लोप निकाल लेते हैं, दोनों को इक्वल पुट कर देंगे। तो हम मान लेते हैं कि ये एच कॉमा के पॉइंट पर एक दूसरे को टच कर रही है, ठीक है। तो पहले इस लाइन का हम जो है स्लोप निकालेंगे तो क्या करेंगे, differential कर देंगे इसको एक्स के रिस्पेक्ट में, तो one upon a plus one upon b d y over d x is equals to zero हो जाएगा। ये क्या इंप्लाई करेगा, d y over d x is equals to minus b upon a, ठीक है। तो ये हमारा d y over d x यानी स्लोप इस लाइन का आ गया, क्या आएगा, माइनस बी बाई ए, ठीक है। अब इस कर्व का स्लोप निकाल लेते हैं तो ये क्या आ जाएगा हमारा d y over d x, b हमारा कांस्टेंट हो जाएगा, तो ई की पावर एक्स का differential क्या होगा, ई की power minus x by a, फिर एक्स बाई ए का differential minus one by a, ये हमारा हो जाएगा minus b by a e की power minus x by a. अब देखो स्लोप क्या होंगे, सेम होंगे दोनों के, तो स्लोप को हम इक्वल रख देते हैं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा minus b by a is equals to minus b by a, और किस पॉइंट पे होंगे, अगर मान लिया हमने पॉइंट माना है एच कॉमा के, तो ये हो जाएगा माइनस का एच अपॉन ए, ठीक है। यहाँ पे ये इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ये क्या इंप्लाई करेगा, ई की power h by a is equals to one, और अगर हमारा जो है वन कब आता है, जब अगर कोई भी नंबर जो कि हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो हो या लेस देन ज़ीरो हो, ज़ीरो के छोड़ के, यानी ए अगर ज़ीरो के बराबर नहीं हो तो ए की पावर ज़ीरो हमेशा क्या होगा, वन होगा, तो यानी ये हमारा ई की पावर ज़ीरो हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे ये बेस में ई है, यहाँ पे बेस में ई है, तो इसकी जो पावर है वो क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी, तो ये minus h upon a is equals to क्या आ जाएगा, ज़ीरो। ये क्या इंप्लाई करेगा, h is equals to zero, ठीक है। अब अगर एच ज़ीरो हो गया तो हम वाई की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, वाई की के की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये हमारा पी जो एच कॉमा के है ये कहाँ है, इस कर्व पे पॉइंट है, तो इसका मतलब हम यहाँ से के की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। के इज इक्वल्स टू क्या होगा, बी ई की power minus h by a, h हमारा क्या है ज़ीरो, बी ई की power minus zero, minus zero हो या प्लस ज़ीरो हो वो हमारा क्या हो जाएगा वन, ई की पावर ज़ीरो हमारा वन हो जाएगा। तो के इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारा, बी आ जाएगा।
तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये लाइन जो है वो इस कर्व को किस पॉइंट पे टच कर रही है, P is equals to zero comma B पे, ठीक है। अब हम ऑप्शन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का हमारा ऑप्शन जो है इसमें देखें A is equals to B by A दे रखा है, minus A is equals to B by A रखा है, A is equals to A comma B दे रखा है। हमारा कहीं पर भी जो है जीरो कॉमा बी ऑप्शन नहीं दे रखा है, तो हम ऑप्शन नंबर जो है डी नन ऑफ दीज ये करेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।